Hello friends, welcome back to my channel Ziya fashion boutique. Friends, आज हम आपको थ्री फोर ईयर Baby ke liye शॉर्ट बनाना सिखाते हैं। ये नीचे से लूज़ है, स्कर्ट टाइप, ऊपर इसमें इलास्टिक डाल दी है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने ये टू पीस ले लिए हैं। ये ट्वेंटी इंच की लेंथ में है और थर्टीन इंच की चौड़ाई में है। हमने डबल पीस ये ले लिए हैं। अब हमें इसको एक बार और डबल कर देना है। ये हमने डबल कर लिए हैं इसको। अब यहाँ से हम 2.5 इंच पर निशान लगा देते हैं। इसको लंबाई में हमें 9 इंच लगाना है। अब हमें इसको चकोर कर देना है, इसमें गोलाई कर देनी है। यहाँ से 2 इंच पर हम इसमें निशान लगा लेते हैं। इस निशान को ऊपर की साइड से हमें मिला देना है। नीचे की साइड से वन इंच हम सीधा कर लेते हैं। ये नीचे की मोहरी का हम वन इंच पर निशान लगा देते हैं अंदर की साइड मोड़ने के लिए। दोनों पीस पर हमें सेम ऐसे ही निशान लगा लेना है। हम इसको कटिंग कर लेते हैं। इस मोहरी पर भी, इस साइड भी हमें वन इंच का नीचे की साइड पर मुड़ने का निशान लगा देना है। फ्रेंड्स, ऊपर की लास्टिक का निशान हम जब लास्टिक डालते हैं तो उसके हिसाब से इसमें निशान लगा लेते हैं। जितनी भी आपको चौड़ाई में लास्टिक डालनी हो आप उसी के हिसाब से निशान लगा लीजिए ऊपर की साइड से। ये यहाँ से जुड़ा हुआ हिस्सा है, इसका हम काट कर अलग-अलग कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से ये हमारा जुड़ा हुआ हिस्सा है, इसको हम काट कर अलग-अलग कर लेते हैं। ये हमारे दोनों पीस कट चुके हैं। यहाँ नीचे की साइड मोहरी पर भी हमें इतना ही निशान लगा देना है वन इंच का मोड़ने के लिए। ये देख सकते हैं निशान हमने लगा दिया है। अब सबसे पहले हम अपने दोनों पीस रख लेते हैं। दोनों आसन को मिलाते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेते हैं। एक सिलाई हमें और इस पर लगा देनी है ताकि ये अच्छी तरीके से मजबूत हो जाए। दूसरी साइड भी हमें ऐसे ही सिलाई लगाकर इसको तैयार कर लेना है। ये हमारे नीचे की मोहरी है। मोहरी को हमें अंदर की साइड को ऐसे मोड़ देना है और इस पर सिलाई लगा देनी है। अंदर की साइड को मोड़ते हुए हमें दोनों मोहरी ऐसे ही सिलाई लगाकर तैयार कर लेनी है।
ये हमारी मोहरी मुड़कर तैयार हो गई है। दोनों मोहरी हमने मोड़ ली है और दोनों आसन पर भी सिलाई लगा लिया है। अब हम इसको ऐसे कर लेते हैं और ये जो नीचे का हमारा आसन है इसको मिला लेते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, इस पर भी हमें डबल सिलाई लगानी चाहिए ताकि ये अच्छी तरीके से सेट भी हो जाए और मज़बूत भी हो जाए, जिससे ये खुलता नहीं है, उधड़ता नहीं है जल्दी से। दोनों सिलाई इस साइड को करते हुए हमें इसको पक्का कर देना है।
वो तो पहले कहा था अढ़ाई बजे।
एक सिलाई अभी और हमें इसके ऊपर लगा लेनी है। ये देख सकते हैं दोनों सिलाई हमारी लगकर तैयार हो गई हैं।
अभी कोई।
यहाँ पर हमें ये लास्टिक लगानी है। अगर आप बिना निशान के लास्टिक लगा सकते हो तो ऐसे भी नेफे को मोड़ सकते हैं, नहीं तो अंदर की साइड इसमें निशान लगा लीजिए लास्टिक से मोड़कर, जितनी भी आप चौड़ाई में लास्टिक लगाना चाहती हो। लास्टिक की चौड़ाई हमने 18 इंच ली है। ऐसे करते हुए एक बार और माप लेते हैं इसको। देखिए नेफा हमें लास्टिक से थोड़ा सा एक्स्ट्रा मोड़ना होता है ताकि इसमें को लास्टिक अच्छी तरीके से फिर जाए। बराबर करते हुए हम ऐसे ही चारों तरफ से नेफे को मोड़कर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये शर्ट आप घर पर ही बना सकते हैं, प्रिंट के कपड़े में भी बना सकते हैं, प्लेन फैब्रिक में भी बना सकते हैं और किसी भी टॉप के साथ बेबी को पहना सकते हैं। रेडीमेड टॉप के साथ भी बना पहना सकते हैं या आप घर पर भी टॉप तैयार कर सकते हैं। इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। चारों तरफ से हमें नेफा ऐसे ही मोड़ते हुए तैयार कर लेना है। यहाँ से हमें दो इंच छोड़ देना है अंदर लास्टिक पिरोने के लिए। अब हम लास्टिक को पिन में कर लेते हैं और चारों तरफ इसको पिरो देते हैं। ऐसे करते हुए हमें लास्टिक को इसमें पिरो देना है और लास्टिक को मिलाकर इसके ऊपर हम डबल सिलाई लगा लेते हैं और इसको खींचकर बराबर कर देते हैं। जो हमारा खुला हुआ हिस्सा है इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये शर्ट आप 10 मिनट में कटिंग सहित घर पर तैयार कर सकते हैं और बहुत छोटे से फैब्रिक में, बचे हुए फैब्रिक में भी से भी आप इसको बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।